Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Kendriya Vidyalaya Sangathan KVS के ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर क्लास फर्स्ट के लिए जो शैक्षणिक सत्र है 2020 एंड 21, इसका जो एडमिशन फॉर्म है ये आपका ओपन हो गया है और इसके लिए फ्रेंड्स आप अप्लाई कर सकते हैं इसको ऑनलाइन। अब यहाँ पर फ्रेंड्स ओनली ध्यान रखिएगा, क्लास फर्स्ट के कैंडिडेट जो है वही यहाँ पर आवेदन ऑनलाइन कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस, इसके अलावा डॉक्यूमेंट सैंपल, आपके प्रिंट एप्लीकेशन, आपके एप्लीकेशन स्टेटस का जो स्टेटस है आपके एप्लीकेशन का वो आप चेक कर सकते हैं। आपके फाइनल प्रिंट आउट को आप निकाल सकते हैं। तो ये जानकारी आपको यहाँ पर इन लिंक के माध्यम से दी गई है। अगर आप फ्रेश कैंडिडेट हैं, अगर आप पहली बार इस पोर्टल का यूज़ कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये इंस्ट्रक्शंस हैं, इंस्ट्रक्शंस को आप चेक कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आने के बाद आपको इसको डिक्लेयर करना है और डिक्लेयर करने से पहले इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से पढ़ लें, क्या-क्या आपको डिटेल्स फिल करनी है और इसके बाद ही आपका ये फॉर्म कंप्लीट माना जाएगा। इसके बाद आप यहाँ से इसको प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है ये स्टार्ट हो जाता है। अब सबसे पहले बच्चे का नाम आपको यहाँ पर देना है, तो इनका फर्स्ट नेम, मिडिल नेम या लास्ट नेम जो भी है वो आप यहाँ दे सकते हैं और बर्थ सर्टिफिकेट में जो भी नाम है उसके नाम पर ही आप ये जो नाम है वो आप फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है आपका मिडिल या लास्ट नेम, ये आप एंटर करने के बाद आपको नीचे पूछा गया है अगर जो बच्चा है वो पीएच कैंडिडेट है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं है तो आप नो करेंगे। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ फिल करनी है, तो क्या डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है, क्या बच्चा Kendriya Vidyalaya Sangathan के कर्मचारी का बच्चा या पौत्र या पौत्री है, तो यदि है तो आप इनमें से कोई ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे, नहीं है आप नॉट एप्लीकेबल करेंगे। इसके बाद आपकी एक्टिव एंड वैलिड, तो फादर मदर या गार्जियन की आप जो मेल आईडी है और जो मोबाइल नंबर है वो आप फिल करेंगे और मोबाइल नंबर आपका एक्टिव एंड वैलिड होना चाहिए क्योंकि इस पर एक ओटीपी आती है वो आपको वेरीफाई करनी होगी। इसके बाद जो भी ये सिक्योरिटी कोड आपको दिया गया है ये सिक्योरिटी कोड आप एज it is यहाँ पर फिल कर देंगे और इसके बाद नीचे आपको जो रजिस्टर का ऑप्शन दिया गया है यहाँ से आप इसमें रजिस्टर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपके रजिस्टर मेल आईडी पर या आपके मोबाइल नंबर पर एक मैसेज जाएगा या ओटीपी जाएगी, वो जो ओटीपी है वो आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। और इसके बाद दोबारा से जो ये नीचे आपको सिक्योरिटी कोड दिया गया है ये सिक्योरिटी कोड आप एंटर करेंगे और इसके बाद यहाँ से वेरीफाई करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है ये कंप्लीट हो जाएगा। अब आपका जो रजिस्टर यूज़र आईडी है जिसमें आप अपना लॉगिन कोड, आपके बच्चे की जन्मतिथि, मोबाइल नंबर और ये कैप्चा कोड डालकर आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं फॉर्म को फिल करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है ये आपका ओपन हो जाएगा और आपकी जो बेसिक जानकारी है वो आपकी ऑटोमेटिक फिल होगी जो कि आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त फिल की है।
अब आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करना है, तो आपका जो भी जेंडर है बच्चे का वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपके परिवार की आय क्या है, तो आप यहाँ पर देखिए कम आय के वर्ग के अंतर्गत आते हैं, लो इनकम ग्रुप में आते हैं या फिर ईडब्ल्यूएस में आते हैं या बीपीएल में आते हैं, तो आप यहाँ पर उस कैटेगरी को सेलेक्ट कर सकते हैं। अब आपके आपके ऊपर डिपेंडेड है, अगर आप नहीं आते हैं आप यहाँ पर इस सेक्शन को क्लिक करेंगे, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन में आते हैं तो यहाँ पर आपका जो ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट है, तो यहाँ पर ज़रूरी नहीं है बच्चे का ही आप दें, आप चाहें तो पेरेंट्स का आप यहाँ पर मतलब फादर का आप यहाँ पर जो आपका ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है वो आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं। और अगर आपने बनवा रखा है बच्चे का तो आप ये भी दे सकते हैं अभी के लिए, पर बाद में आपको जब भी जरूरत पड़ेगी, आपसे जब भी इंस्टीट्यूशन मांगेगा तो आपको ये सर्टिफिकेट देना मेंशन करना ज़रूरी होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपके जो सर्टिफिकेट डेट ऑफ इशू है, आपका जो बीपीएल या ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट किसने इशू किया है वो आपको यहाँ मेंशन करना होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप बीपीएल में आते हैं तो सेम आपके बीपीएल की जानकारी भी आपको देनी होगी। अगर आप इसमें नहीं आते हैं आप इसमें नो कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक ऑप्शन और होता है फीमेल कैंडिडेट के लिए। अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर आपसे पूछेगा कि जो आपके फीमेल कैंडिडेट है सिंगल गर्ल चाइल्ड है या नहीं है। नहीं है आप नो कर सकते हैं, पर अगर आप यस करते हैं तो यहाँ पर क्या जुड़वा ट्रिपलेट बहन भी प्रवेश के लिए आवेदन कर रही हैं, यदि कर रही हैं तो हाँ कीजिए, नहीं कर रही हैं तो आप यहाँ पर इसमें नो कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने फ्रेंड्स कुछ आपको डिटेल्स बताई हैं जो कि आप अपने अकॉर्डिंग अपनी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपकी कैटेगरी कौन सी है, जनरल है या फिर आपकी ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है, एससी या एसटी है, वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और ये बार सेलेक्ट करने के बाद आपको ब्लड ग्रुप सेलेक्ट करना है, अगर आपको पता है तो कीजिए, नहीं पता है आप इसको ब्लैंक छोड़ दीजिए, गलत एंट्री आपको बिल्कुल नहीं करनी है। और उसके बाद आप यहाँ से इसको नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर पेरेंट्स डिटेल का, तो यहाँ पर है सबसे पहले मदर्स डिटेल और ये है आपके फादर्स डिटेल्स if applicable. तो यहाँ पर जैसे आप टाइटल सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से, और इसके बाद आपका पूरा नाम, मदर्स का पूरा नाम और आपकी नेशनलिटी क्या है वो आप सेलेक्ट करेंगे। सेम यहाँ पर फादर नेम आपको सेलेक्ट करना है, फादर नेम क्या है और नेशनलिटी क्या है वो आपको यहाँ फिल करनी है। ऐसे ही फ्रेंड्स यहाँ पर आपका एड्रेस सेक्शन है, तो ये आपको बताया गया है do you want to copy mother's residential address to auto fill father's residential address या फिर copy father's residential address to fill mother's residential address, तो आप यहाँ पर हाँ कर सकते हैं। तो इसके बाद जब आप इसमें डिटेल्स को फिल करेंगे फादर वाली में, ये ऑटोमेटिक यहाँ पर माना जाएगा। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले कंट्री चूज करनी है, आपका स्टेट, किस स्टेट के आप निवासी हैं, तो आपका स्टेट की लिस्ट यहाँ आपको देखने को मिलेगी, आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। सिटी आप कहाँ रहते हैं वो सिटी आपको यहाँ मेंशन करनी है। इसके बाद आपका जो पूरा एड्रेस है वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो पूरा एड्रेस जो भी आप लिखते हैं वो आप लिखेंगे अपनी आईडी प्रूफ के अकॉर्डिंग, और इसके बाद आपका जो पिन कोड है वो आप यहाँ मेंशन करेंगे। आपका मोबाइल नंबर, आपकी मेल आईडी आप दोबारा से यहाँ एंटर कर सकते हैं। और जैसा आप देख रहे होंगे ये आपका ऑटोमेटिक यहाँ पर कॉपी होता जा रहा है। इसके बाद नीचे है आपके जो आपके ऑक्यूपेशन है उसकी डिटेल्स, तो यहाँ पर मदर एंड फादर इनकी ऑक्यूपेशन की डिटेल आप फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपके फादर का या फिर आपका खुद का जो भी ऑक्यूपेशन है, ऑर्गेनाइजेशन में किसमें आप काम करते हैं, उसकी जानकारी आपको देनी है। अगर फादर एंड मदर दोनों ही वर्किंग है तो दोनों की ही ऑक्यूपेशन ऑर्गेनाइजेशन का नाम आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। और इसके बाद आप क्लिक करेंगे इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपको तीन ऑप्शन दिए गए हैं, ये है आपके चॉइस ऑफ आपके स्कूल का। यहाँ पर देखिए आप तीन अलग-अलग केंद्रीय विद्यालयों में किसी भी प्राथमिकता के बिना आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको सबसे पहले जो है स्टेट चूज करना है, किस स्टेट के अंदर आप आवेदन करना चाहते हैं। ऐसे ही आपको यहाँ पर आप विद्यालय का नाम जो है सेलेक्ट करना होगा, आप कौन से विद्यालय के लिए आवेदन यहाँ पर करना चाहते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर इसकी जो डिटेल्स है, जैसे ही आप अपने विद्यालय स्कूल का नाम चूज करेंगे उसकी डिटेल्स आपकी यहाँ पर आ जाएंगी। और अब आपको डिस्टेंस ऑफ स्कूल आपको बताना है रेजिडेंस से, तो पाँच किलोमीटर से अधिक है या पाँच किलोमीटर से कम या बराबर है, वो आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको नीचे आना है और आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा डिटेल्स देखने को मिलेंगी। अब यहाँ पर फ्रेंड्स एक ऑप्शन और है, अगर आप कम से कम एक विद्यालय का ऑप्शन करना ज़रूरी है, अगर आप चाहें तो मल्टीपल भी आवेदन कर सकते हैं, नहीं तो आप एक में भी करके इसको छोड़ सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है, आपके यहाँ पर कितने KVS हैं और आप KVS में कितने KVS में एक्स्ट्रा आवेदन कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंडेड है। तो आपको सेम ऐसे ही प्रोसेस को फॉलो करना होगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको कुछ डिटेल पूछी गई है, जैसे आप यहाँ पर इंग्लिश या हिंदी दोनों में ही पढ़ सकते हैं, जिसमें फ्रेंड्स नीचे आपको कहा गया है कि आपको सेवा प्राथमिकता श्रेणी भरने में मदद चाहिए, तो अगर आपको यहाँ पर नहीं चाहिए आप नो कर सकते हैं, पर अगर आप चाहिए तो आप यहाँ पर यस करेंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स का जो आपका यहाँ पर असेसमेंट है या ऑक्यूपेशन है वो आप देख सकते हैं, जैसे B S F, C R P F, C I S F में है, नेशनलाइज बैंक में है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, या फिर इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में है, या फिर कोई स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, तो वो आपको यहाँ पर चूज करना होगा। आपका एम्प्लॉयमेंट स्टेटस आप चूज कर लेंगे। जैसे मान लीजिए आपने इस ऑप्शन को सेलेक्ट किया, अब यहाँ पर परमानेंट एम्प्लॉय आपने सेलेक्ट किया, इसमें आपको जो प्राथमिकता श्रेणी है वो आपको सेलेक्ट करनी होगी। तो ये बिल्कुल ध्यान से और सही सही आपको फिल करना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये ऑप्शंस हैं ये आप यहाँ अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपको इनमें से दिक्कत आती है, आप सेलेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो फ्रेंड्स आप उस कंडीशन में इसमें यस कर सकते हैं। और इसके बाद आपका जो एम्प्लॉयर नेम है या फिर आप जो भी इनमें से ऑप्शन सेलेक्ट करना चाहते हैं, मान लीजिए आपने सेल्फ एम्प्लॉयड को सेलेक्ट कर लिया और आपका एम्प्लॉयमेंट स्टेटस आपने नो कर दिया, ये ऑटोमेटिक आपका यहाँ पर ऑप्शन सेलेक्ट कर लेगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये आपका जो सुविधा के लिए आपको दिया गया है, अगर आप प्राथमिकता श्रेणी भरने में मदद चाहते हैं, नहीं चाहते हैं, उस कंडीशन में आप यहाँ पर नो करके अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। तो आप जैसा करना चाहें वैसे आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर फादर मदर जो भी आप चूज करना चाहेंगे वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड का है। तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करना है, तो बच्चे की जन्म तिथि का प्रमाण पत्र मतलब डेट ऑफ बर्थ प्रूफ आपको अपलोड करना होगा। अब ये आप जेपीजी या पीडीएफ कैसे भी अपलोड कर सकते हैं। साइज आपको यहाँ पर दो सौ छप्पन के बी दिया गया है, उससे कम आपको साइज रखना है। बच्चे का फोटो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए बच्चे की जन्म तिथि का प्रमाण पत्र, बच्चे का पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, आपका निवास प्रमाण पत्र, S C S T O B.
श्रेणी प्रमाण पत्र, ये फ्रेंड्स आपको जो स्कूल है उसके वहाँ पर आपको शो करने होंगे at the time of admission, तो ये आपको देना ज़रूरी होगा। तो ये लिस्ट आपको यहाँ दी गई है और यही आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे। अब यहाँ पर फोटो एंड आपके जो डेट ऑफ बर्थ प्रूफ है ये आप अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है लास्ट ऑप्शन जो कि है डिक्लेरेशन एंड सबमिट का। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपसे कहा गया है कि आपने जो भी जानकारी फिल की है वो बिल्कुल सही है, आप डिक्लेयर करते हैं कि सभी जानकारी आप सही फिल कर रहे हैं और इसके बाद आप यहाँ से इसको डिक्लेयर कर सकते हैं और सेव टू प्रीव्यू कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका प्रीव्यू सेव हो जाएगा और यहाँ से आपको अपना प्रीव्यू चेक करना है। प्रीव्यू चेक करने के बाद ही आप यहाँ पर जो सबमिट एप्लीकेशन ऑप्शन है यहाँ से इसको सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर सबमिट एप्लीकेशन का जो ऑप्शन है ये भी आपका ओपन हो जाता है, आप यहाँ से इसको ओपन कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है कि अगर आप एक बार इसको सबमिट करते हैं तो आप इसके बाद इसमें कोई भी चेंजेस या एडिट नहीं कर पाएंगे, इसलिए अगर आपको यहाँ पर चाहते हैं इसमें कोई भी गलती ना हो इसलिए प्रीव्यू को आप ध्यान से पढ़ें, चेक करें और उसके बाद ही यस सबमिट पर क्लिक करें। यस सबमिट पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, उसको आप वेरीफाई करेंगे और उसके बाद आप इसका जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकाल कर अपने पास रख सकते हैं या फिर आपके मोबाइल पर भी आपको जानकारी मिल जाएगी। और आपको अपने जो भी KVS है वहाँ पर जाना है अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ, इस फॉर्म के साथ, और अपने बच्चे की जो भी प्रोसीजर है वो वहाँ पर जाकर आप उनसे बात कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप चाहें तो यहाँ पर अपने आवेदन प्रिंट का ऑप्शन यहाँ से भी निकाल सकते हैं, अपने आवेदन की स्थिति एप्लीकेशन स्टेटस को आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको ये सभी डिटेल मैंने आपको बता दी है, शॉर्ट में बताने की कोशिश की है। और बाकी की जानकारी के लिए फ्रेंड्स आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर या वीडियो डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, वहाँ पर आपको इसकी डिटेल्स मिल जाएंगी। तो फ्रेंड्स अगर इस वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा लगा है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.